Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आप भी जानते हैं पिछले लगभग दो दिन से wazirx और binance इन दोनों के बीच में जो Twitter पर वॉर चल रही है, इसका पूरा ग्लोबल इंपैक्ट आ रहा है इंडियन यूजर्स पर। यस my friends, जैसा आप सब लोग जानते हैं wazirx india की सबसे top most crypto currency exchange मानी जाती है। लेकिन दो दिन पहले से जब से एनफोर्समेंट डायरेक्टर ईडी की कुछ पूछताछ होना स्टार्ट हुई, उसके बाद से binance के सीजेड जो ऑनर हैं उन्होंने अपने कदम पीछे करने शुरू कर दिए। अब ये सब कुछ क्यों हो रहा है ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा, लेकिन दो घंटे पहले मनी कंट्रोल का जो ट्वीट किया गया आप उसको समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये ट्वीट indian crypto होल्डर्स के लिए बहुत ज्यादा रिलैक्सेशन वाला ट्वीट है। मनी कंट्रोल की तरफ से दो घंटे पहले एक ट्वीट किया गया है, wazirx founder Nischal Shetty said he has all the legal documents to prove that Binance control all crypto to crypto trading and crypto deposit and withdrawal on the platform. मतलब binance के सीईओ का यह कहना है कि उनका कोई भी कंट्रोल नहीं है wazirx पर, और इधर से wazirx का जो फाउंडर है nischal shettly, उन्होंने प्रॉपर कंफर्म किया मनी कंट्रोल पर कि he have proper legal document to prove कि binance का पूरा कंट्रोल है wazirx पर। और यहीं पर एक ट्वीट अगर मैं आपको और दिखाऊं 18 घंटे पहले का wazirx की तरफ से, तो वो ये आया है, In light of recent news about wazirx, we wanted to assure you that operations are being conducted as usual. Crypto and INR withdrawal are being processed normally. We wish to continue to serve you. मतलब कहीं ना कहीं पर wazirx की तरफ से ये कंफर्म किया जा रहा है कि आप इजीली wazirx पर जाकर ट्रेड कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। wazirx अपने सारे के सारे ऑपरेशंस को प्रॉपर परफॉर्म करेगी एज यूजुअली, जैसे वो पहले करती थी। लेकिन दोस्तों पिछले दो दिन में जो ये wazirx और binance के सीईओ की तरफ से ये जो चीजें आई है ना निकलकर, दोस्तों इसने ना कहीं ना कहीं पर एक चीज जो है वो बहुत अच्छे लेवल पर क्लियर कर दी है कि crypto करेंसी मार्केट में ना एग्जैक्टली पता ये प्रॉब्लम क्या है। आप भी जानते हैं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी आज के टाइम की सबसे हाईली, अ, परफॉर्मिंग जो है वो टेक्नोलॉजी मानी जाती है। फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम लोग एनएफटी और ब्लॉक और मेटावर्स की बातें कर रहे हैं तो ये सब कुछ जो है वो ब्लॉकचेन की वजह से डेवलप हुआ है। और crypto करेंसी आज के टाइम पर सबसे मोस्ट हाईलाइटेड जो वर्ड है पूरे की पूरी इंटरनेट की दुनिया में वो है। लोगों का सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है क्योंकि हाईली वॉलेटाइल होने के बावजूद ये जो एक मार्केट है वो एक हाईली प्रॉफिटेबल मार्केट भी है। तो लोग अननेसेसरी बिना कुछ जाने बिना कुछ समझे इस पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, सिर्फ ये सुन के कि इस कॉइन में 8 लाख परसेंट का अर्न आ गया, इस कॉइन में 10 लाख परसेंट का अर्न आ गया, इस कॉइन में 20 लाख परसेंट का रिवेन्यू आ गया। तो सिर्फ एक ये हाईलाइटिंग जो है ना वो लोगों के माइंड पर इंपैक्ट डाल रही है और लोग ज्यादा से ज्यादा बाय कर रहे हैं क्रिप्टोस को। अब यहां पर देखिए सीजेड के binance को अगर आपने ढंग से देखा, उनकी जितनी भी फोटोज आपने देखी हैं, आपको क्या लगता है ये कितनी एज के पर्सन है? मेरे हिसाब से इनकी एज मैक्सिमम अगर मैं बोलूं तो 40, ये लगा के चलते हैं 40 की एज होगी मैक्सिमम। तो और nischal shetty की अगर आप एज फैक्टर की बात करो तो ये 35 टू 40 वाली फिगर ही है, हो सकता है इससे भी छोटा हो। तो पॉइंट ये है जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, वो प्लीज समझने की कोशिश कीजिए। crypto करेंसी मार्केट में है क्या, एक स्मॉल एज के जो पर्सन्स है ना उनको एक बहुत ज्यादा रेपुटेशन मिल चुकी है because they are technically strong, इनका एजुकेशन बहुत स्ट्रांग होगा, इन्होंने ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को बहुत अर्ली अंडरस्टैंड कर लिया, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को बहुत जल्दी समझ लिया। हो सकता है ये कॉर्पोरेट्स में जॉब करते हो और इन्हें टेक्निकली बहुत अच्छी नॉलेज है, तो उन्होंने ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को अप-, अ, जो है अपडेट किया और इन binance के सीईओ ने बना दी वर्ल्ड की लार्जेस्ट एक्सचेंज और wazirx बन गई india की सबसे टॉप मोस्ट एक्सचेंज। लेकिन जो इनका एज फैक्टर है ना, उस एज फैक्टर में जो मैच्योरिटी होनी चाहिए ना, वो इन्होंने कहीं ना कहीं पर लास्ट 2 दिन में खत्म की है कंप्लीटली। मतलब अगर wazirx और binance के बीच में कोई भी प्रॉब्लम है तो क्या उसको पब्लिकली, मतलब अगर आज आप देखें binance के आज की डेट में 6.7 मिलियन फॉलोअर हैं cz binance के जो सीईओ है, 6.7 मिलियन कोई थोड़ी बात नहीं होती। और अगर आप wazirx की बात करो तो 596, मतलब 6 लाख के आसपास wazirx के फॉलोअर्स हैं। और अभी निश्चल का प्रोफाइल अलग है और binance के फॉलोअर्स आप देखें cz binance के तो 6.7 मिलियन। मतलब आप यार ये देखो कि आप वर्ल्ड की एक लार्जेस्ट एक्सचेंज के ऑनर हो और आप क्या मैच्योरिटी प्रूफ कर रहे हो by the using of tweet. आप बिल्कुल क्लियर कर रहे हो पब्लिक को कि हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, wazirx हमारे साथ अनकॉपरेटिव रहा। मतलब ये चीजें क्या हैं? मतलब पहले crypto करेंसी मार्केट में एक न्यूज निकाली जाती है कि wazirx का पूरा जो कंट्रोल है वो binance के पास है और इस बेस पर पिछले 2 साल से wazirx को india की सबसे बड़ी एक्सचेंज बना दिया गया। मान लिया गया कि wazirx बहुत बड़ी एक्सचेंज है और आज अगर ईडी ने कुछ पूछताछ की, जो उसका पूरा हक है, जब ईडी ने पूछताछ की तो binance के सीईओ का कहना है कि उनका तो कोई कंट्रोल ही नहीं है, हम फ्यूचर में हो सकता है wazirx का ट्रेडिंग भी क्लोज कर दे, ट्रेडिंग का पूरा कंट्रोल हटा दे। मतलब यार ये चीजें आपको अपने पब्लिकली हैंडल पे एटलीस्ट मुझे नहीं लगता कि बतानी चाहिए थी, पहली बात तो ये। बट यहीं से चाहे वो वर्ल्ड के टॉप मोस्ट एक्सचेंज के सीईओ हो, यहीं से ना मैच्योरिटी दिख रही है। और कमाल देखिए, एक एक ट्वीट का आंसर दिया जा रहा है दोनों के बीच में जो ट्विटर वो रहा है एक एक, और फाइनली ये लिखा जाता है हम लोग यूजर्स को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, दैट्स वाई हम लोग ये क्लियर मैसेज लिख रहे हैं। यार अगर आप लोग यूजर्स को प्रोटेक्ट करना चाहते हो crypto मार्केट में, तो आपको तो मेरे हिसाब से ट्विटर पे ऐसे मैसेज लिखने ही नहीं चाहिए। मतलब जिनके पाँच पाँच लाख, दस दस लाख, बीस बीस लाख, मैं कह रहा हूं जिंदगी भर की सेविंग कई लोगों ने अपनी crypto मार्केट में लगा दी है, उनके ऊपर क्या इंपैक्ट होगा? मतलब वो ये देख रहे हैं कि यार आपने तो ट्विटर को मजाक समझ लिया। एक पर्सन बोलता है कि हम साथ देंगे, दूसरा बोलता है हमारा कंट्रोल नहीं है, तीसरा बोलता है नहीं कंट्रोल तो है, मेरे पास लीगल डॉक्यूमेंट है। फिर रिप्लाई आता है कि हमारे पास, हमने कोई लीगल डॉक्यूमेंट पे साइन नहीं किया, हम ट्रेडिंग क्लोज कर देंगे। फिर दूसरा बोलता है कि नहीं आपको तो ये चीज़ें करनी पड़ेंगी। फिर मतलब ये चल रहा है पिछले दो दिन से। और आप इस टाइम पर यूट्यूब पर उठा के wazirx और binance की न्यूज़ देखें ना, तो आपको बहुत ऐसी वीडियो मिल जाएंगी जिसमें बोला जा रहा है कि एग्जैक्टली होने क्या वाला है, और ये भी बोला जा रहा है कि यूजर्स की प्रोटेक्शन के लिए हम लोग ये कर रहे हैं। काहे की प्रोटेक्शन? यूजर्स को ऐसे प्रोटेक्ट किया जाता है क्या? यूजर्स को प्रोटेक्ट करने का मतलब होता है कि आप जो भी आपकी इंटरनल बातें हैं, ये इंटरनल बातें आप लोगों को बैठकर फोन कॉल पर एक दूसरे से करनी चाहिए, मेल के थ्रू एक दूसरे से करनी चाहिए, प्राइवेट टॉक होनी चाहिए। ये आप लोगों ने तो पब्लिकली ट्विटर पर ऐसा हंगामा मचा दिया, अब तो लोग तो डेफिनेटली परेशान होंगे ना, और वही हो रहा है। अब यहां देखिए, छह घंटे पहले इस ट्वीट का क्या मतलब है, crypto is high risk, highly volatility and, और लोगों के आंसर देखिए, कोई बोल रहा है हाईली प्रॉफिटेबल है, कोई मजाक उड़ा रहा है, कोई बोल रहा है कि ये एक बिगेस्ट स्कैम भी हो सकता है। मतलब अलग-अलग लोगों के अपने अपने जो है वो रीजंस निकल कर आ रहे हैं। बट और ये देखिए, ये एक तरीके से wazirx को कमेंट किया गया है, not easy being the biggest but easy when you protect your user. मतलब binance के सीईओ का कहना है कि बिगेस्ट होना बहुत बड़ी बात नहीं है, यूजर्स को प्रोटेक्ट करना बहुत बड़ी बात है। अगर इतनी बड़ी बात है तो जब टेरा लूना का स्कैम हुआ था तब binance के सीईओ कहां गए थे? तब उनको क्यों नहीं लगा? आपको ट्रेडिंग को बहुत जल्दी स्टॉप करना चाहिए था, लेकिन आप तो वेट कर रहे थे कि टेरा लूना की पहले सप्लाई बहुत ज्यादा बढ़ जाए और उसके बाद हम जाके कंट्रोल कर लेंगे। ऐसा तो मुझे तो कहीं नहीं समझ आया। आज binance के सीईओ wazirx पर बोल रहे हैं कंट्रोल नहीं है, wazirx के जो फाउंडर हैं वो बोलते हैं कि मेरे पास पूरे डॉक्यूमेंट है, मैं लीगली प्रूफ कर दूंगा कि binance का पूरा कंट्रोल है। तो कहीं पर आपको लगता है कि आपको कोई सॉल्यूशन मिल पा रहा है? और हम जिस वर्ल्ड की लार्जेस्ट एक्सचेंज पर बिलीव कर रहे हैं, एग्जैक्टली उसके सीईओ की अगर ऐसी स्टेटमेंट्स, ऐसे पब्लिक ट्वीट आएंगे तो कैसे हम लोगों का बिलीव सिस्टम बनेगा crypto मार्केट पे, और हम लोग कैसे बिलीव कर पाएंगे कि crypto is future? ये आज का एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बना हुआ है। यानी कि वो उन लोगों के क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं, उन लोगों के आंसर्स तो बहुत बढ़िया हैं जो लोग बोलते हैं कि किसी भी एक्सचेंजेस से टोकन्स को बाय मत करो, यूज योर हार्डवेयर वॉलेट, मतलब आप मेटामास्क यूज करो, ट्रस्ट वॉलेट यूज करो। अब ट्रस्ट वॉलेट किसका है? वो भी binance का है।
मेटामास्क की बात की जाए तो चलो वो एक पहला डिसेंट्रलाइज्ड मतलब वॉलेट है। कॉइन बेस वो भी एक प्रॉपर एक एक्सचेंज का है। मतलब कहीं ना कहीं पर अब ये समझ नहीं आ पा रही कि यूजर्स को एग्जैक्टली करना क्या है। ये ब्लॉकचेन crypto का जो बड़ा फ्यूचर बता रहे हैं और इनकी मैच्योरिटी तो मुझे कह रहा हूं प्रेजेंट ही खराब कर रही है, फ्यूचर तो बाद की बात है। मतलब ये तो कोई मैच्योरिटी नहीं हुई कि आप अपने इंटरनल न्यूज को पब्लिकली ट्वीट पे मेंशन कर रहे हो। आपकी प्रॉब्लम है तो आप अपनी प्रॉब्लम अपने तरीके से सॉल्व कीजिए। यूजर्स को पहले परेशान कर दिया, फाइनली binance के सीईओ ने एक ट्वीट कर दिया कि I just want to protect user और वो wazirx पर अपना फंड वेस्ट ना करें और इसलिए मैं ये कर रहा हूं। मैं यार मेरे हिसाब से तो ये कोई बात नहीं, मतलब एक कोई भी फाउंडर उठ के हमारे इंडियन एक्सचेंज पर ये बोल रहा है, हमारे इंडियन एक्सचेंज कुछ और प्रूफ करने में लगी हुई है। सो गड़बड़ किसने की है और किसने नहीं की है ये तो बहुत जल्दी ईडी पता लगा लेगी, वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो करेंगे अपना काम, वो नहीं छोड़ेंगे अगर कुछ भी गलती है तो। लेकिन यार आप लोगों को एटलीस्ट एक दूसरे का साथ देना चाहिए। अगर ईडी ने प्रॉपर आप लोगों के ऊपर कोई भी ब्लेम किया है, कोई क्लेम किया है, तो आपको उनको प्रॉपर लीगल डॉक्यूमेंट्स दिखाने चाहिए, उनकी जो भी प्रोसीजर्स है उसको प्रॉपर फॉलो करना चाहिए, ताकि लोगों को भी लगे कि यस india में या india के बाहर लीगल काम हो रहा है crypto मार्केट में। बट जिस हिसाब से ये ट्विटर के ऊपर लड़ना शुरू हो गए हैं, एक दूसरे के ट्वीट का आंसर दे रहे हैं और वो सारे आंसर यूजर्स को पैनिक कर रहे हैं, ये मुझे लगता है कि बहुत गलत चीज़ है और ये एक अनमेच्योरिटी साबित कर रही है इस टाइम पर। तो कम से कम प्लीज बी मैच्योर। पहले तो मैं ये बोलूंगा इन दोनों फाउंडर्स को, हालांकि मेरी वीडियो जितनी लंबी जाएगी नहीं, मैं जानता हूं कि कोई इतना सुनेगा या नहीं सुनेगा, बट अगर आप लोगों ने यहां तक सुन ली है तो आपको नहीं लगता कि this is the completely example of immaturity. तो मैच्योर बने, अगर फ्यूचर है तो फ्यूचर के हिसाब से अपने माइंडसेट को भी डेवलप करें, अपने इंटरनल न्यूज़ को अपने खुद से निपटाएं, ऐसे पब्लिकली ट्वीट करके। और आपके तो यार साठ साठ सत्तर सत्तर लाख फॉलोअर हैं, तो आपको तो इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। सो, मेरा एग्जैक्टली कहना यह था कि अभी एग्जैक्टली होने क्या वाला है वो कंफर्म नहीं हो पा रहा, बट एटलीस्ट अगर ये दोनों एक दूसरे को कॉपरेट करें तो एक आसान सा रास्ता निकल जाएगा, ये मुझे समझ आ रहा है। So please, if you want to buy any kind of crypto, so please do your own research. This is the overall latest update today. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.